आप सभी के स्वागत है। बात करेंगे एक शानदार स्टॉक के बारे में जिसमें आप यहाँ पर एसआईपी कर सकते हैं और साथ साथ यहाँ पर जब गिरावट दिखे तब इस स्टॉक में आप यहाँ पर खरीदारी कर कर अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। दोस्तों बहुत ही क्वालिटी वाला और ज़बरदस्त मल्टीबैगर स्टॉक के बारे में बात करें जिसका नाम है देखिए इंडिया मार्ट। अभी इस कंपनी में आपको और ज़बरदस्त तेज़ी भी दिखेगी, उसके पीछे के रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा, आप अंडरस्टैंडिंग करना। और इस स्टॉक में आपको गिरावट थोड़ी बहुत भी देखने को मिले दोस्तों तो आप यहाँ पर क्वांटिटी यहाँ पर खरीदते रहना ही चाहिए। अभी मैं आपको चीज़ें बताऊंगा ज़रूर, आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा कि इस कंपनी में इतना क्या दम है और ये कंपनी क्यों शानदार है बोलकर। जैसे हम यहाँ पर टेक्निकल बेस पर बात करें तो स्टॉक ने यहाँ पर अच्छे खासे हाई लेवल को टच कर, जैसे कि यहाँ पर दस हज़ार के करीब जाकर इस स्टॉक ने यहाँ पर गिरावट कंटिन्यू की है। आप यहाँ पर ज़रूर देख सकते हैं, देखिए जो यहाँ पर आपको ऊपर की कैंडलस्टिक दिखती हुई होगी और मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। देखिए यहाँ पर हाई लेवल पर टच कर कर स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है और गिरावट के बाद में देखिए स्टॉक ने यहाँ पर थोड़ा अप ट्रेंड भी दिखाया और बाद में गिरावट कंटिन्यू कर कर अभी देखिए स्टॉक जो लेवल पर आया है, यहाँ पर आपको लेवल बताना चाहूँगा पूरी तरीके से सात हज़ार पाँच सौ और यहाँ पर सात हज़ार नौ सौ के बीच में जो चल रहा है स्टॉक, अभी इसमें आपको अप ट्रेंड वाली पोजीशन देखने को मिलेगी क्योंकि इसकी क्लोजिंग देख सकते हैं और साथ साथ मैं आपको जो लास्ट कैंडल दिखा रहा हूँ उस पर से भी आपको पता चलेगा और साथ साथ मैं आपको वॉल्यूम भी बताऊंगा, तब आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा कि इंडिया मार्ट में ग्रोथ होने वाली है बोलकर। और एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप यहाँ पर इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए कि इसमें देखिए इन्वेस्टर किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं। जैसे मैंने आपको कहा आप एसआईपी कर सकते हैं, यहाँ पर गिरावट में खरीदारी कर सकते हैं। उसी तरीके से देखिए यहाँ पर एक डीआईएस की यहाँ पर आपको होल्डिंग बताना चाहूँगा ज़बरदस्त तरीके से दो हज़ार उन्नीस में ग्यारह परसेंट, दो हज़ार बीस में देखिए उनका स्टेक कहाँ से कहाँ तक चल चुका है, बारह परसेंट था, देखिए अभी चौबीस परसेंट बोल तो उनका स्टेक देखिए एक साल में दो हज़ार बीस से दो हज़ार बीस दिसंबर तक ही कितना डबल हुआ स्टेक। क्यों दोस्तों? क्योंकि उन्हें पता है कि स्टॉक में वैल्यू बोलकर। आप समझिए स्टॉक में लगातार इतना बड़ा पैसा इन्वेस्ट हो रहा है तो यहाँ पर वो क्या अपना पैसा वेस्ट करना चाहेंगे क्या नहीं? उन्हें क्वालिटी स्टॉक नज़र आते हैं, इसी वजह से उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है। आप यहाँ पर इस बात को याद रखना कि इंडिया मार्ट कोई आलतू फालतू कंपनी नहीं है, बल्क क्वांटिटी में बिजनेस करती है, बहुत ही क्वालिटी और ज़बरदस्त वाला। तो यहाँ पर ये शेयर होल्डिंग पैटर्न देखकर ही आपको समझेगा मंथली बेसिस पर और क्वार्टरली बेसिस पर भी चेंजेस आपको होते हुए देखने को मिलेंगे। अब इसमें यहाँ पर इसकी रेंज की बात करें तो आप देखिए इसकी क्लोजिंग देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगी सात हज़ार नौ सौ सत्तर बहत्तर रुपये के ऊपर क्लोज हुआ है। इसके अप ट्रेंड की पोजीशन की बात करें तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा साढ़े आठ हज़ार के करीब जाएगा और बिल्कुल यहाँ पर अच्छी मार्केट में तेज़ी रही तो ये टच भी करेगा। ऐसा नहीं कि इसमें आपको यहाँ पर कभी गिरावट ही दिखेगी, गिरावट थोड़ी बहुत होती है दोस्तों क्योंकि इसमें यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होती है। कभी यहाँ पर इन्वेस्टर सोचते हैं कि हम यहाँ पर पैसे निकाल ले तो यहाँ पर गिरावट देखने को मिलेगी, बट इसमें अप ट्रेंड की पोजीशन देखने को मिलती है। और मैं आपको बता दूं मंडे के दिन ये स्टॉक परफॉर्म करके दिखाएगा। अभी देखिए जैसे कि इसके रेवेन्यू की बात करें दिसंबर दो हज़ार उन्नीस और मार्च दो हज़ार बीस कंपनी का पिछले साल से रेवेन्यू अच्छा खासा बढ़ते हुए नजर आया हमें। और ये मैं ईयरली बेसिस पर बात कर रहा हूँ। ईयरली बेसिस पर देखने के बाद हम यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पर बात करें तो कंपनी जून, सितंबर, दिसंबर, तो देखिए यहाँ पर भी आपको कंपनी का जो रेवेन्यू वो ग्रोथेबल ही नजर आया है। तो यही तो खास चीज़ होती है दोस्तों की क्वालिटी कंपनी का यहाँ पर ईयरली बेस पर भी और साथ साथ क्वार्टरली बेस पर भी परफॉर्मेंस ग्रेट होते हुए जाते हुए देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट लेवल पर बात करें तो इसमें आपको मार्केट कैप और यहाँ पर कर्जे के बारे में या प्रमोटर की holding, earning per share, P ratio, सभी चीज़ों में कंपनी क्वालिटी वाली, मैं आपको बताऊंगा एक्सेलेंट, बहुत ही अच्छे से अच्छी कंपनी बोलेंगे ना तो भी चल जाएगा इंडिया मार्ट को। ये इंडिया का अलीबाबा है, बिल्कुल मार्केट में देखेंगे ऐसी कंपनी बिजनेस करने वाली कोई नहीं है और ये कंपनी की अकेली मोनोपोली है दोस्तों। ये कंपनी आप देखिए तो आपको बताना चाहूँगा जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक यहाँ पर अप्लाइंसेस हो, छोटे मोटे चीज़ें हो, बड़े से बड़े जो भी यहाँ पर आप चीज़ मांगेंगे वो यहाँ पर ख़रीदने के लिए मिलेंगे। बट जो अदर ई कॉमर्स वेबसाइट है जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन, यहाँ पर उनके यहाँ क्या है देखिए प्रोडक्ट की लिमिट है और साथ साथ लिमिट कैसे, तो उनके पास कुछ लिमिटेड प्रोडक्ट है। बट इस कंपनी के पास देखिए जो मांगेंगे वो बड़े से बड़े और छोटी छोटी चीज़ इनके पास देखने को मिलती है। और इसमें आप रिमेंबर करेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में समझ में आ जाएगा। फॉरेन निवेशक का स्टेक मैंने बता दिया, देखिए म्यूचुअल फंड ने भी स्टेक बढ़ा दिया और यहाँ पर म्यूचुअल फंड एफ I S लगातार इसमें यहाँ पर स्टेक बढ़ाते हुए देखने को मिलेंगे। और साथ साथ इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो होते हैं डी I S, उनका भी यहाँ पर होल्डिंग बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट लेवल पर बात करें तो वॉल्यूम देख सकते हैं कि अप्रैल का आपको देखने को मिलेगा। वॉल्यूम कितना ज़बरदस्त है दोस्तों। इस स्टॉक में यहाँ पर पूरी तरीके से क्वांटिटी एक लाख पंद्रह हज़ार क्वांटिटी शेयर खरीदे जा रहे हैं। उसमें से देखिए कितने, तो यहाँ पर forty two thousand three hundred eighty seven quantity अपने पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट रख रहे हैं। और यहाँ पर परसेंटेज देखेंगे थर्टी सिक्स का देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट लेवल पर बात करें कंपनी से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट, तो देखिए कंपनी बी टू सी और बी टू बी बोले तो बिजनेस टू कस्टमर, बोले तो ये कंपनी यहाँ से डायरेक्टली कस्टमर को बेचेगी और साथ साथ बिजनेस टू बिजनेस बोले तो इनके बिजनेस से दूसरे जो बिजनेस होते हैं, रिटेलिंग का बिजनेस जो लोग करते हैं, उनको ये कंपनी अपने प्रोडक्ट बेचेगी। तो इस कंपनी में फ़ायदा ये नज़र आता है दोस्तों कि कंपनी का प्लेटफॉर्म बहुत ही अच्छी तरीके से जम चुका है और साथ साथ इस कंपनी ने प्रूव भी करके दिखाया है रिटर्न रिजल्ट सभी में क्वालिटी क्वालिटी। और एक देखिए स्टॉक का जो एक लिमिटेड रेंज में बिजनेस चला है बहुत दिनों से, जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर आठ हज़ार पाँच सौ से स्टॉक में गिरावट हुई और बाद में स्टॉक देखिए कहाँ पर आकर रुका, तो सात हज़ार चार सौ छः सौ के करीब यहाँ पर आकर रुका है। और बाद में से इसमें अप ट्रेंड की पोजीशन बता दी, आप यहाँ पर देख सकते हैं वी शेप में जो यहाँ पर गिरावट होने के बाद अप ट्रेंड, और बाद में उसी तरीके से देखिए यहाँ पर कंटिन्यू गिरावट और वो लेवल को देखिए जैसे मैं आपको बता दूं, पिछला जो लेवल गिरावट का था उसी लेवल से स्टॉक ने ये परफॉर्मेंस करके दिखाया। अभी ऐसे ही ये स्टॉक 8500 का लेवल टच करेगा। आप जो चीज़ें समझते होंगे, मेरे दिल से ही लगता है कि आप अंडरस्टैंडिंग करते होंगे सभी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप अंडरस्टैंडिंग करने के बाद इसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और जैसे आपको गिरावट देखने को मिले आप बिल्कुल कंटिन्यू करना और इसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करना। इंडिया मार्ट की ये कंपनी बहुत ही क्वालिटी वाली है और साथ साथ आप क्वालिटी के बारे में देखेंगे तो 2019 में जुलाई मंथ में कंपनी लिस्ट हुई थी और देखिए खुद देखना कंपनी ने कितना रिटर्न कमा दिया है और कितने सालों में, एक से डेढ़ साल भी नहीं हुए कंपनी को लिस्ट होकर और कंपनी ने कहाँ से कहाँ तक जर्नी स्टार्ट की है और कितने बढ़िया तरीके से कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न इन्वेस्टर को प्रोवाइड किया है। तो थैंक यू सो मच आपका कीमती देखकर सभी इन्फॉर्मेशन सुनने के लिए। आई होप आप यहाँ पर इंडिया मार्ट के बारे में समझ चुके होंगे कि इसमें आपको अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट बढ़ाते रहनी है, क्वालिटी स्टॉक है, इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा। Thank you.